Welcome to my channel friends, this is Upendra. तो चलिए देखते हैं कल मार्केट कहाँ ट्रेड कर सकता है। तो जैसा कि हम लोग देख सकते हैं सोलह चार सौ जो कभी रेजिस्टेंस हुआ करता था, अब उसके ऊपर मार्केट ट्रेड कर रही है। रेजिस्टेंस अब सपोर्ट में तब्दील हो चुका है। हम देख सकते हैं कि यहाँ पर एक बुलिश फ्लैग का फॉर्मेशन होता नजर आ रहा है। यहाँ से अगर इसके ऊपर अगर ये ब्रेकआउट देता है तो फिर सोलह आठ सौ तक हम लोग अच्छा ट्रेड देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग फिफ्टीन मिनट में इस, इसको देख लेते हैं। अगर हम लोग देखें तो मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ था, पर उसके बाद एक बुलिश कैंडल बना के मार्केट सोलह पाँच सौ से फिर से रेजिस्टेंस फेस करके वापस नीचे की ओर आने की कोशिश किया, बट मार्केट में आज रिलायंस हावी था, इसलिए मार्केट नीचे नहीं गिरा और स्लोली स्लोली ऊपर चढ़ता रहा। तो चलिए देखते हैं हम लोग कल क्या ट्रेड कर सकते हैं। तो कल अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है और फ्लैट ओपन होकर के अगर ये ऊपर चलना शुरू करता है तो सोलह सात सौ तक हम लोग इग्नोर करेंगे और ट्रेड नहीं लेंगे जब तक ये सोलह सात सौ का लेवल क्रॉस न कर दे। सोलह सात सौ का लेवल जैसे ही क्रॉस होता है हम लोग एक बुलिश ट्रेड लेंगे जिसका टारगेट सोलह आठ सौ तक का होगा। और मार्केट अगर गैप अप ओपन होता है तो सोलह सात सौ क्रॉस करते ही हम लोग यहाँ पर एक ट्रेड ले लेंगे जिसका कि टारगेट सोलह आठ सौ तक का होगा। और कल के दिन अगर मार्केट सोलह आठ सौ के ऊपर क्लोजिंग देता है तो हम लोग इसी वीक सत्रह हज़ार का टारगेट भी देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हम लोग बैंक निफ्टी में क्या ट्रेड ले सकते हैं। तो जैसा कि हम लोग देख सकते हैं मार्केट ओपन होने के बाद सारा दिन एक रेंज में ही रहा। निफ्टी तो ऊपर ब्रेकआउट देता रहा, बट बैंक निफ्टी एक रेंज में ही फंसा रहा। अगर हम लोग ध्यान दें तो बैंक निफ्टी में डेली कैंडल में एक इनसाइडर कैंडल बना हुआ है, जिसका कि अगर ब्रेकआउट ऊपर की ओर होता है तो छत्तीस हज़ार तक का पहला टारगेट दे सकता है, और अगर नीचे की ओर ब्रेकडाउन देता है तो ये फिर से बेयरिश हो जाएगा। तो मार्केट अगर कल गैप अप ओपन होता है तो पैंतीस आठ सौ जो कि इसका सबसे करीबी रेजिस्टेंस है, इसको क्रॉस करते ही हम लोग ट्रेड ले सकते हैं और छत्तीस हज़ार तक का पहला टारगेट देख सकते हैं। पैंतीस हज़ार तीन सौ इसका एक स्ट्रांग सपोर्ट है, और अगर ये इस लेवल को अगर तोड़ता है तो हम लोग आने वाले दिनों में वापस से पैंतीस हज़ार या फिर चौंतीस हज़ार आठ सौ का लेवल भी देख सकते हैं। तो चलिए कुछ स्टॉक्स देख लेते हैं। तो जैसा कि हम लोग रिलायंस में देख सकते हैं, रिलायंस में एक डेली कैंडल में एक इनसाइडर कैंडल बना हुआ था, जिसका कि ब्रेकआउट होते ही आज मार्केट का लगभग साढ़े तीन परसेंट तक रिलायंस लगभग साढ़े तीन परसेंट तक ऊपर रहा, और आने वाले दिनों में ये अट्ठाईस सौ तक का टारगेट भी देख सकता है। हम लोग स्टार पेपर की बात करें तो हम लोग देख सकते हैं कि डेली में एक डब्लू पैटर्न बना हुआ है, जिसका कि ब्रेकआउट जिसका कि आज ही ब्रेकआउट हुआ है। अगर कल के दिन ये फॉलो अप देना शुरू करता है तो हम लोग आने वाले दिनों में एक सौ अस्सी से एक सौ पचासी तक का लेवल भी टारगेट के रूप में देख सकते हैं, और एक सौ तिरसठ रुपये का यानी कि इसी कैंडल का लो हम लोग स्टॉप लॉस लगाएंगे। तो अगर वीडियो पसंद आई हो फ्रेंड्स तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching.